हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे चाय की। घबराइए नहीं इतने सारे सामान को देखकर। मैं आज आपको अलग अलग तरह की चाय बनाना बताऊंगी, जो कि हमारे ट्रेडिशनल नॉलेज में जितनी हर्ब्स होती हैं, उनको कितने तरह की हम उनसे चाय बना सकते हैं। चाय, जो कि सुबह सुबह हर व्यक्ति को लगती है, और मुझे ये लगता है कि कहीं ना कहीं अंग्रेज़ों की देन है जिन्होंने हमको चाय पीना सिखाया। जो हम चाय सुबह पीते हैं, शायद मुझे लगता है हम रात भर जो भूखे रहते हैं और सुबह सुबह हमको एक एनर्जी की ज़रूरत होती है। हमारी चाय में शुगर होती है, शक्कर होती है, जो कि हमारे लिए ग्लूकोज का काम करती है, और साथ में चाय होती है जिसमें कि कैफ़ीन और टेनिन्स होते हैं, वो भी हमको कहीं ना कहीं हमारे माइंड को एक्साइट करते हैं। तो पर मुझे और साथ में दूध होता है। ये तीनों चीज़ें मिल के हमको सुबह सुबह सभी लोगों को एनर्जी देती है और लोग बाग इसके इसके बहुत ही आदतन हो जाते हैं और आदी होते हैं, और कई लोग तो दिन की दस दस चाय, पंद्रह पंद्रह चाय पी जाते हैं, क्योंकि they get energy from the chai. अब मेरा ये मानना है कि चाय पत्ती जो है वो पहले कहीं रियल आती होगी, आजकल तो ऐसा लगता है कि ये प्रोसेस्ड है और कहीं ना कहीं इसमें एडल्ट्रेशन की संभावना है। ये चाय की पत्तियों से चाय बनती है, ग्रैन्यूल्स बनते हैं। हम लोग इनकी प्रोसेसिंग ऊटी और दार्जिलिंग जैसों में जगह में देख सकते हैं। पर आ, क्या ये हमेशा प्योर होती है, इस पर क्वेश्चन मार्क है। दूसरा जो दूध है वो भी आजकल सिंथेटिक बनने लगा है, तो उस पर भी एक क्वेश्चन मार्क उठता है। और तीसरा शक्कर जो हमको कम खानी चाहिए, क्योंकि शक्कर जो है वो डायबिटीज़ का कॉज है। तो उसी के लिए मैं ऐसी आज आपको चाय बताऊंगी जो कि हर्बल चाय है। मार्केट में आजकल हर्बल चाय मिलती भी है, वो दो एक तरह की और भी कई तरह की मिलती है, लेकिन मैं घर में कई चीज़ें मेरे द्वारा उगाई गई और घर में जो इजीली सामान अवेलेबल है उससे तीन चार तरह की चाय, जैसे कि पहली एक जो कोल्ड और कफ में यूज़ होती है, दूसरी जो एक हम कह सकते हैं रिफ़्रेशिंग टी, तीसरी ऐसी टी जो डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करती है, चौथी ऐसी जो हमारी immunity को बढ़ाए या पावर को बनाए। तो हम इसमें बहुत सारा सामान यूज़ कर रहे हैं। परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन से आप अपने टेस्ट के अनुसार चेंज कर सकते हैं। सब हर्ब की अपनी अपनी एक प्रॉपर्टी है। और चाय हमेशा दो तरीके से बनती है, एक तो होता है डिकॉक्शन और दूसरा होता है इन्फ्यूज़न। इन्फ्यूज़न ये कि गर्म पानी में आप वो हर्ब्स डाल के और रख दो, ढक्कन लगा के छोड़ दो और वो रेडी हो जाएगी। दूसरा ये होता है डिकॉक्शन, जिसमें आपको बॉइल्ड वाटर में डाल के और बॉईल करना है और फिर छानना है। ये जब बन जाती है उसके बाद में आप इसको हनी या गुड़ या शक्कर जो पीते हैं, शक्कर डाल के इसको आप ले सकते हैं, पर ये बिगर मिल्क के चाय बहुत अच्छी होती है। और मुझे लगता है कि हमको वो वाली चाय छोड़ के जो हम पीते हैं उससे छोड़ के इस पे आना चाहिए। और आज के समय में जहाँ कोविड नाइन्टीन का चल रहा है और आयुष भी बोल रहा है कि हमको हर्ब हर्ब्स खानी है, अपनी immunity बढ़ानी है, तो आइए हम देखते समझते हैं कौन सी चाय। जैसे मैं अपनी रिफ़्रेशिंग टी अगर रोज़ बनाती हूँ सुबह, तो मेरी चाय में होता है, जैसे ये है लेमन ग्रास जो मैंने खुद ने उगाया है अपने गार्डन में, ये है तुलसी, इसको भी मैं लेती हूँ, साथ में ये है अदरक जिसको मैं डालती हूँ, और कई बार इसमें हल्दी भी डालती हूँ और पुदीना डालती हूँ और सिन्नामन डालती हूँ। तो ये मेरी रिफ़्रेशिंग टी होती है। और सिन्नामन नहीं भी है तो मेरा लेमन ग्रास, जिंजर और पुदीना और तुलसी, इन चारों को मिला के भी मैं अपना डिकॉक्शन बनाती हूँ और बाद में हनी डाल देती हूँ उसमें और लेमन डाल देती हूँ और आ, उसका टेस्ट बना के वो चाय पीती हूँ। तो इस तरह से हम अलग अलग चाय, जैसे कि आप डाइजेस्टिव चाय बनाना चाहते हैं तो उसमें आप ले सकते हैं पुदीना, अजवाइन, अजवाइन के पत्ते ले सकते हैं, पत्ते नहीं हो तो अजवाइन ले सकते हैं। साथ में आप ले सकते हैं गुड़, थोड़ा सा आप सेंधा नमक और थोड़ा सा आप उसमें बाद में नींबू डाल सकते हैं, छोटी पीपल भी डाल सकते हैं और कई लोग इसमें जायफल या जावित्री भी डाल सकते हैं। तो वो आपकी एक चाय हो जाती है डाइजेस्टिव चाय। और अगर आप कोल्ड और कफ के लिए, जो कि इस समय ज़्यादा ज़रूरी है, उसमें हम ले सकते हैं तुलसी, हल्दी, अजवाइन के पत्ते, अदरक, काली मिर्ची, लौंग और थोड़ी सी दालचीनी। इनको लेके हम डिकॉक्शन बना सकते हैं और अपने टेस्ट के अनुसार गुड़ आखिरी में डाल के और उसमें नींबू डाल सकते हैं, या नींबू नहीं डालना है तो सिर्फ गुड़, और गुड़ भी नहीं लेना चाहते तो हनी, हनी नहीं लेना चाहते तो फीकी, ऐसे हम उसकी चाय बना सकते हैं। इसी तरह अगर हमको अपनी immunity बढ़ानी है तो immunity बढ़ाने के लिए आप आ, यही चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। और कई लोग तो उसमें गिलोय भी डाल सकते हैं जिससे जो immunity बढ़ाने का काम करती है। या आप कोल्ड और कफ के लिए अगर आप चाय ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं तो आप शीतोफलादी और मुलेठी भी डाल सकते हैं और पीपल भी डाल सकते हैं। आखिरी में मैं आपसे बात करूंगी जो पावर को बढ़ाती है, वैसी चाय अगर पाना चाहते हैं तो शिलाजीत, गिलोय, अश्वगंधा, आपका सफ़ेद मुसली, इसको डाल के भी एक चाय बनाई जा सकती है। टेस्ट आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो देखिए ये सारे मेरे किचन के आइटम्स हैं, किचन में पाए जाने वाली चीज़ें हैं, वस्तुएं जो ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है पाना। और आप जैसे आप मैंने बात की डाइजेस्टिव चाय की तो उसमें सेंधा नमक, काला नमक, नींबू डाल के भी पी सकते हैं, साथ में अजवाइन। तो हम ऐसे ही अपनी अलग अलग इन चीज़ों को यूज़ करते हुए जिस तरह की हमको चाहिए, जिस पर्पस के लिए चाहिए, इन चीज़ों को यूज़ करके हम अपनी चाय बनाएँ और उस चाय को हटाएँ और इससे आप अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ा सकते हैं बॉडी की। तो पुराने ट्रेडिशन में हमारे यहाँ इसी तरह के काढ़े पिए जाते हैं और हम उसको चाय कह सकते हैं। तो आप बनाइए रोज़ चाय और इस चाय का भी आनंद लीजिए। Thank you.